नमस्कार, Live Times TV में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं मनोज ठाकुर, आप सभी के बीच में बड़ी बात प्रोग्राम लेकर आए हैं। इस बड़ी बात प्रोग्राम में आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है शिमला ग्रामीण विधायक विक्रमादित्य सिंह जी। विक्रमादित्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं Live Times TV.
Thank you, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
जी, बड़े लंबे समय के बाद आज आपसे बात करने का मौका मिला है और बहुत से सवाल हमारे जहन में हैं, लेकिन सबसे पहले ये जरूर कहना चाहेंगे कि हिमाचल प्रदेश ने एक नायाब हीरा खोया है, एक ऐसी पर्सनैलिटी जिनकी शायद कभी भी जो है वो पूर्ति नहीं की जा सकती, कल्पना भी करना जो है वो बहुत दूर की बात है। तो सबसे पहले उसी के कॉन्टेक्स्ट में पूछना चाहेंगे, राजा साहब के बगैर कैसी दिख रही है दुनिया?
नहीं, मैं समझता हूँ दुनिया वैसी ही दिख रही है जैसी थी।
जी।
और अ, मैं आज ये आज और कभी भी ये नहीं समझूंगा कि वो हमारे बीच में नहीं है, क्योंकि निश्चित तौर से देखिए अ, एक ना एक दिन सबको ये दुनिया छोड़ के जाना पड़ता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
It is a universal truth, जिससे कोई भी जिससे पीछे नहीं हट सकता है।
ji. हम्म, हम्म।
मगर ये ज़रूर है कि उनका जो कार्य है, उनका जो कार्यशैली है और उनका जो एक काम करने का तरीका था, एक ह्यूमिलिटी थी, जो ज़मीन स्तर से जुड़कर उन्होंने कार्य किया, लाखों लाखों लोगों के उन्होंने दिल जीते और उच्च पदों पे रहते हुए भी, प्रदेश के उच्च पदों पर, राष्ट्रीय स्तर के उच्च पदों पर रहते हुए भी उन्होंने हर व्यक्ति से एक परिवार के सदस्य के रूप में बात करी, चाहे वो कोई ब्यूरोक्रेट है, चाहे वो कोई नेता है, चाहे वो कोई कर्मचारी है, चाहे वो कोई बागवान है, किसान है, जिस व्यक्ति से बात करी उसी भाषा में उन लोगों से बात करी और उनका दिल जीता।
जी। हम्म, हम्म।
मैं समझता हूं कि ये उनकी सबसे बड़ी उपलब्धि थी। मुख्यमंत्री बनना तो निश्चित तौर से बहुत से लोग आते हैं जो कुर्सी पे बैठते हैं और जाते हैं, मगर जिस तरीके से उनको उनकी आखिरी यात्रा में जो जनसमूह निकल कर आया, जो प्यार मिला, वो अपने आप में हमको बहुत कुछ सिखा गया।
जी। हम्म, हम्म।
और मैं तो यही कह सकता हूं कि उनके आदर्श, उनकी सोच और उनकी विचारधारा हम में और हम जैसे लाखों लोगों में हमेशा जीवित रहेगी और वो हमेशा हमारे बीच में इस विचारधारा, सोच के साथ हमारे साथ हमारा मार्गदर्शन करते रहेंगे।
जी बिल्कुल। आज हम आपकी पोस्ट भी देख रहे थे सोशल मीडिया पर भी, आपने एक पोस्ट डाली थी, खैर उस पर भी बाद में बातचीत करेंगे। राजा साहब का जब देहांत हुआ, जब उनका निधन हुआ, उसके बाद से आपका राज तिलक भी हुआ। आपके रामपुर शहर में ये प्रथा है कि एक तरफ राज तिलक होता है, दूसरी तरफ अंतिम संस्कार होने से पहले।
तो बहुत से लोगों ने आपको जो है वो राजा नाम की संज्ञा देना शुरू कर दिया उस समय पर। बहुत से लोग आपको टिक्का से जो है वो राजा कहने लग गए। और हिमाचल प्रदेश के अगर हम कॉन्टेक्स्ट में बात करें, कुछ बड़े नाम भी ऐसे सामने आए जिन्होंने इसका विरोध भी किया, खुलकर विरोध किया। हालांकि आपने भी उस पर जो है वो एक छोटा सा सोशल मीडिया के माध्यम से स्पष्टीकरण दिया था, उस पर क्या आप कहना चाहेंगे?
देखिए, ऐसा है, जहाँ तक आज की बात है, आज के संदर्भ की बात है, मैं एक 21वीं सदी का पढ़ा लिखा युवा और हम, मैं ये भी जानता हूँ कि हम एक लोकतांत्रिक प्रणाली में रहते हैं, एक डेमोक्रेटिक सेटअप में रहते हैं, जहाँ पर सरकारें चुनकर अपने प्रति, लोग अपने चुनकर अपने प्रतिनिधियों को आगे भेजती हैं, किसी भी रूप में हो, चाहे वो पंचायत स्तर पे हो, विधानसभा स्तर पे हो, लोकसभा स्तर पे हो।
जी।
इस चीज़ का मैं पूरे तरीके से इस बात को समझता भी हूँ और उसका निर्वहन भी करता हूँ।
जी।
और जहाँ तक इस परंपरा की आपने बात करी है, निश्चित तौर से इसमें इस चीज़ को दोहराया नहीं जा सकता या इस चीज़ से भागा नहीं जा सकता कि I have been born into such a family जहाँ पर हमें अपनी जो हमारी सभ्यता है, हमारी संस्कृति है, जो हमारे रिच कल्चरल ट्रेडिशंस है, उसका निर्वाहन और उसका पालन करना भी मेरा प्रथम दायित्व है। और मैंने पहले भी ये बात कही है, जब मेरे पिताजी ज़िंदा भी थे, उस समय भी मुझे जो है टिक्का साहब के उससे कहा जाता था, तो मैंने हमेशा ये कहा है कि अ, मेरा नाम एक बहुत अच्छा नाम है विक्रमादित्य सिंह, जो मेरे माता-पिता ने मुझे दिया है और मुझे अच्छा लगेगा आप उससे मुझे पुकारें।
हम्म।
और अभी भी मेरा यही निवेदन है कि वो केवल एक मात्र औपचारिकता थी, क्योंकि जैसा मैंने कहा कि एक जो हमारी संस्कृति, हमारी परंपराएं चलती आई हैं, वहां से हमारा जो एक इमोशनल कनेक्ट हमारे क्षेत्र के लोगों के साथ है, बेशक आज रजवाड़ा शाही नहीं है, उसको खत्म करने में हमारा कांग्रेस पार्टी का एक बहुत बड़ा योगदान रहा है।
जी। हम्म। जी। जी। हम्म।
मैं उस बात से को जानता भी हूँ, मैं इतिहास का स्टूडेंट हूँ, मैंने वो चीजें पढ़ी हैं। और my father was also the last ruling monarch, ये हिस्ट्री का मैं आपको बात कह रहा हूँ, जिन्होंने राजा रहते हुए खुद इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन जो है वो यूनियन ऑफ इंडिया के साथ बाकायदा साइन किया था और उन्होंने अपना राज राजवंश को छोड़कर वो लोकतांत्रिक प्रणाली में आए और जो दिलों के राजा बने, और बाकी वो सब इतिहास है, मैं उन चीजों को दोहराना नहीं चाहता हूँ।
ji. हम्म।
मगर जो एक इमोशनल और कल्चरल अटैचमेंट हमारे क्षेत्र के लोगों के साथ होती है, बेशक आज वो रजवाड़ा शाही नहीं है, मगर जो एक परंपरागत एक हमारा उनके साथ एक कनेक्ट है, एक जुड़ाव है, वो सदियों से चलता आ रहा है और वो सदियों तक वो चलता रहेगा।
जी। हम्म। हम्म।
उसको राजनीति के परिप्रेक्ष्य से देखने की आवश्यकता नहीं है और उसका मैं मान सम्मान करता हूं और उसका मैं हमेशा मान सम्मान करता रहूंगा।
जी।
जी, विक्रमादित्य जी, अब बहुत सारी हम कह सकते हैं कि जिम्मेदारियाँ भी आपके कंधों पर है, आप पहले भी आपके कंधों पर थी, शिमला ग्रामीण के आप विधायक रहे हैं और बढ़िया कार्य आपने किया है। अब उपचुनाव को लेकर अगर हम बातचीत करें तो राजघराने की किस तरह से भागीदारी रहने वाली है, राजघराना क्या सोचता है कि रानी प्रतिभा सिंह जी के लिए कौन सी सीट सुरक्षित रहने वाली है या कौन सी सीट उनकी पहली चॉइस होगी, मंडी या फिर अर्की?
देखिए, पहली बात तो ये कोई राजघराना नहीं है, ये यहाँ के नाम होली लॉज है और ये हमेशा it has been the people's house.
हम्म, हम्म। हम्म, जी।
सदियों से यहाँ पे लोग अपनी आस्था केवल लोकतांत्रिक प्रणाली को मजबूत करने के लिए यहाँ पे उन्होंने बनाई है।
हम्म, हम्म।
और जहाँ तक श्रीमती प्रतिभा सिंह जी की बात है, she is, मैं समझता हूँ कि वो एक रिस्पॉन्सिबल वुमेन है और उन्होंने पूर्व में दो बारी वो मंडी संसदीय क्षेत्र से सांसद जो है वो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव वहाँ का उन्होंने किया है और वहाँ का प्रतिनिधित्व जो है वो लोकसभा में किया है।
हम्म, हम्म।
अब कुछ नए समीकरण जो है वो प्रदेश की राजनीति में हमको देखने को मिल रहे हैं और इस पे विचार विमर्श किया जा रहा है पार्टी के लोगों के माध्यम से भी और जो हमारी केंद्रीय हाईकमान है उनसे भी हम संपर्क में हैं।
हम्म, हम्म।
और निश्चित तौर से क्योंकि देखिए ये ये घराना हमेशा से एक पारिवारिक रूप से हमेशा जो है जनता से जुड़ा हुआ है और हमने कभी भी we have never shirked from responsibilities.
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
जब भी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई, चाहे ये उसमें हमने ये कभी नहीं सोचा कि हार होगी या जीत होगी, मगर पार्टी हित में हमेशा रिस्पॉन्सिबिलिटीज को लिए, बेशक उसमें चैलेंजेस आए, बेशक उसमें कभी बुरे दिन आए, कभी अच्छे दिन आए, मगर पार्टी हित में हमेशा निर्णय भी लिए, कड़वे निर्णय भी लिए और उस पर सफल भी हुए और काफी बारी असफलता भी मिली है।
हम्म, हम्म।
तो निश्चित तौर से जहां इस संदर्भ में अगर मैं बात करूं तो हम हर चीज को मद्देनजर रखते हुए जो भी निर्णय पार्टी के कार्यकर्ता, पार्टी के लोग और हमारी केंद्रीय हाईकमान लेती हैं, उससे, उस दायित्व से, उस रिस्पॉन्सिबिलिटी से हम कभी पीछे नहीं हटेंगे, irrespective of what the results are.
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
यही सीख हमें श्री वीरभद्र सिंह जी ने दी है।
जी।
आपने उनका राजनीतिक इतिहास बड़े क्लोजली देखा है और उन्होंने हमेशा, he is always been a born fighter. उन्होंने हर एडवर्सिटी में, हर आ, मुश्किल समय में पार्टी का का नेतृत्व किया है और जीत कर आकर आए हैं।
जी।
तो निश्चित तौर से जो भी हमको रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलेगी, हम मिलकर उसका निर्वहन करेंगे। And I am sure the people of Himachal Pradesh will realise in the times to come कि उसको हमको मजबूती के साथ आगे बढ़ना है और जो उनका सपने हैं, कुछ जो उन्होंने प्रदेश स्तर पे देखे हैं, जिला स्तर पे देखे हैं, क्षेत्र स्तर पे देखे हैं, उसको मिलकर सब कांग्रेस पार्टी के लोगों को उसको पूरा करने की आवश्यकता है और आगे ले जाने की आवश्यकता है।
हम्म, हम्म। आपके अगर पार्टी प्रदेशाध्यक्ष की बात करें, उन्होंने कुछ दिन पहले कहा है कि मंडी हो या फिर अर्की हो, दोनों के लिए पहली पूछ जो है वो हॉली लॉज से होगी, मतलब कि राजघराने से होगी। तो कहीं ना कहीं उन्होंने तो जो है वो आप पर बात यहाँ पर रख दी है कि अब आप पर डिपेंड करता है, आपने मंडी से लड़ना है या फिर अर्की से लड़ना है। ये तो हम तय मान लेते हैं कि इलेक्शंस तो आप लड़ रहे हैं, लेकिन कहाँ से आपको ऐसा लगता है, क्योंकि मंडी की अगर बात करें स्पेसिफिकली, मंडी में भारतीय जनता पार्टी का गढ़ इस समय पर माना जा रहा है, क्योंकि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर का गृह क्षेत्र वो है और महेंद्र सिंह ठाकुर को इस समय पर उन्होंने जो है वो पूरी कमान सौंप दी है वहां पर, तो पार्टी जो है वो अपना पूरा बल वहां पर लगाने वाली है। आपको क्या लगता है कि क्या मंडी यहाँ पर रिस्की चॉइस हो सकती है या जी।
देखिए, गढ़ गढ़ की तो कोई बात नहीं है, तो समय समय की बात होती है।
हम्म।
आज आप जिसको मुख्यमंत्री जी का गढ़ कह रहे हैं, उसी बहुत लंबी बात नहीं है, 2013 में जब उपचुनाव हुआ था, तो यही माननीय मुख्यमंत्री महोदय वहां से जो है मेरे माता श्रीमती प्रतिभा सिंह जी के खिलाफ चुनाव लड़े भी थे और हारे भी थे।
हम्म हम्म। हम्म जी, एमपी का। हम्म
तो ऐसा नहीं है कि ये कोई परंपरागत जो है वो भारतीय जनता पार्टी की सीट है।
जी।
ये ज़रूर है कि कुछ ऐसे समीकरण बने केंद्र में, जब पिछला 2014 का चुनाव हुआ, 2019 का चुनाव हुआ, उसमें जब वोटिंग हुई तो निश्चित तौर से क्योंकि ये लोकसभा की सीट है, उसमें केंद्र के मुद्दों पर जो है वो लोगों ने अपना वोट दिया, लोगों ने केंद्र के रूप से अपना समर्थन भारतीय जनता पार्टी को दिया, उसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म
मगर पिछले तीन साल का, चार साल का अगर आप कार्यकाल माननीय सांसद महोदय का देखेंगे, अब तो वो हमारे बीच इस दुनिया में नहीं है, इसलिए मैं उस पर कोई ज़्यादा टीका टिप्पणी नहीं करना चाहता हूँ।
जी। हम्म हम्म।
मगर कितना काम वो मंडी संसदीय क्षेत्र में केंद्रीय सरकार की ओर से करवा पाए, वो आप लोगों के बीच में है, जनता के बीच में है, उसको लोग बड़ी अच्छी तरीके से समझते भी है, जानते भी है। डबल इंजन की बात कही जाती थी, मगर आ, मैं डिटेल में उस चीज़ों में नहीं जाना चाहूँगा अभी, मगर बड़े विस्तार पूर्वक लोग उस चीज़ को जानते हैं।
हम्म
और जहाँ तक आप माननीय मुख्यमंत्री जी की बात कह रहे हैं, मैं समझता हूं कि मंडी का एक मुख्यमंत्री के बारे में बात कही जाती है कि मंडी जिला के माननीय मुख्यमंत्री है और वो उनका गृह क्षेत्र है, मगर आप मंडी जिला में ही आप धर्मपुर को और सिराज को छोड़ दें और बाकी हलके जो मंडी जिला के हैं वहां के लोगों से अगर आप विस्तार पूर्वक बात करें तो आपको स्थिति स्पष्ट हो जाएगी कि किसकी सरकार है और किसने क्या कार्य वहां पे किया है।
हम्म
आज जो एक पहाड़ी क्षेत्र में मजाक किया जाता है कि ये केवल एक सराजी जो है मुख्यमंत्री हैं और सराजी सरकार जो है प्रदेश के अंदर चल रही है।
हम्म
तो निश्चित तौर से अभी मैं उन चीज़ों पे विस्तार पूर्वक नहीं जाना चाहता हूं और जब ये मुद्दे आएंगे, अगर ऐसा परिस्थिति जो है वो बनती है तो उसके बारे में बड़े विस्तार पूर्वक लोगों के बीच में ये बातें रखी भी जाएगी और जैसा आपने, मैंने हमेशा कहा है, I always believed in issue based politics.
हम्म
मैंने हमेशा सकारात्मकता के साथ जो अच्छा कार्य अगर सरकार ने किया है, we always gone ahead and supported those issues also.
हम्म, हम्म।
मगर निश्चित तौर से जो आंकड़े समेत जो चीजें हमको दिख रही हैं, whether it is the airport जिसके बारे में इतना हाइप हुआ, आज चार साल इनकी सरकार को हो चुके हैं, what is the position on the ground, वो आप लोग हमसे बेहतर जानते हैं, मंडी जिला के बल के लोग आपसे बेहतर जानते हैं।
हम्म, हम्म।
तो ये सब चीजें जी।
विक्रमादित्य जी, जी, आपसे आपने यहाँ पर नाकामियों की बात की। प्रदेश सरकार के अगर हम पिछले चार सालों की बात करें, कोई तीन बड़ी नाकामियाँ आपको ऐसी नजर आती हो सरकार की कि जिसमें सरकार ने जो है वो काम नहीं किया, जिसमें बेहतर कार्य किया जा सकता था, कोई तीन बड़ी नाकामी?
मैं तीन आपसे उल्टा सवाल पूछता हूं कि आप मुझे तीन बड़ी उपलब्धियां इस सरकार की बता दें जो इन्होंने पिछले तीन साल में अपने चार साल के कार्यकाल में हिमाचल प्रदेश के अंदर तीन बड़े काम इन्होंने किए हो। हर बात जो इन्होंने कहा वो आज अधूरे पड़े हैं।
हम्म, हम्म।
मुझे दुख के साथ ये बात कहनी है कि चाहे वो आपका इन्वेस्टर्स मीट की बात हो, सबसे बड़ा इनका एजेंडा प्रदेश के अंदर था कि हम जो है अस्सी हजार करोड़ की इन्वेस्टमेंट प्रदेश के अंदर लेके आ रहे हैं, रोजगार हमने प्रदेश के अंदर बढ़ाना है।
हम्म। हम्म।
बेरोजगारी की चरम सीमा चौदह लाख से बढ़कर बीस से बाईस लाख प्रदेश के अंदर हो चुकी है। कोरोना काल की वजह से तो वो आंकड़े आज और आसमान छू रहे हैं। इस पे पूरे तरीके से ये सरकार नाकाम हुई है।
हम्म, हम्म।
आपके प्रदेश के कर्मचारी जो एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका इस सरकार की कार्यप्रणाली पे, इस सरकार के वर्किंग पे निभाते हैं, चाहे वो आउटसोर्स है, चाहे वो एसएमसी है, चाहे वो आपके पैरा टीचर्स है, आपके कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉयज है, आपके पुलिस कांस्टेबल्स है, किसी को, किसी भी वर्ग के कर्मचारियों की महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने में ये सरकार पूरी तरीके से विफल रही है।
हम्म,
ओल्ड पेंशन स्कीम है और साथ ही साथ आपका जो बागवानी क्षेत्र है, आपका जो किसान क्षेत्र है, खास करके बागवानी क्षेत्र की अगर हम बात करें, अभी तक सीए स्टोर्स की इन्होंने बात करी कि हम पहाड़ी क्षेत्रों में सीए स्टोर्स बनाना चाहते हैं, सब्जी मंडियां बनाना चाहते हैं।
हम्म।
एक नया सीए स्टोर इस वर्तमान सरकार में प्रदेश के अंदर जो है वो नहीं बन पाया, चाहे वो कुल्लू का इलाका है, चाहे वो आपका चौपाल या आपका जिला शिमला का इलाका है। तो निश्चित तौर से इन सब फ्रंट पे ये सरकार पूरी तरीके से विफल हुई है।
हम्म।
और जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जिसमें डबल इंजन की बात करी जाती थी, मैं तथ्यों के साथ ये बात कह रहा हूं, चाहे ना वो नेशनल हाईवे बने, ना वो आपकी फोर लेनिंग आज कंप्लीट हो पाई है, और ना ही प्रदेश में जिस तरीके की इन्वेस्टमेंट की बात करी जाती थी वो प्रदेश के अंदर आ पाई है।
हम्म।
तो निश्चित तौर से ऑन अ होल बातें बहुत बड़ी-बड़ी हुई, मगर उनको इम्प्लीमेंट करने में ये सरकार पूरी तरीके से फेलियर है।
हम्म।
आज मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर करसोग दौरे पर गए हुए हैं, वो कह रहे हैं कि अगर कोरोना ना होता तो मैं बहुत कुछ कर देता, और अभी घोषणाओं पर घोषणाएं हो रही है, चाहे वो जुब्बल कोटखाई की बात करें, चाहे वो सराज की बात करें या फिर करसोग की ही बात करें, घोषणाओं पे घोषणाएं हो रही है। दरिया दिली मुख्यमंत्री साहब जो है वो दिखा रहे हैं, आपने देखा होगा कि किसी को जो है वो ऑन the spot दो लाख रुपए दिए जा रहे हैं, किसी को एक लाख रुपए दिए जा रहे हैं। इसे आप किस दृष्टि से देखते हैं?
अगर ये दरिया दिली उन्होंने आज से दो ढाई साल पहले दिखाई होती, और दरिया दिली दिखाने के लिए बटुए में कुछ होना भी चाहिए।
हम्म,
आप घोषणाओं पे घोषणा करते रहें, मगर प्रदेश की जो ठन-ठन गोपाल परिस्थिति है, जो फाइनेंशियल फिस्कल डेफिसिट प्रदेश सरकार का है, जो इनकी वित्तीय परिस्थिति का जो एक मैं समझता हूँ कि बहुत बुरे हाल है, उस परिस्थिति में कोई घोषणा करना या ना करना एक बराबर है।
हम्म,
आप बेशक लोगों को लुभाने के लिए जहाँ पर विधानसभा के चुनाव होने हैं या संसदीय क्षेत्र के चुनाव होने हैं, वहाँ पे आप घोषणाएं करे जाएं, मगर उसके लिए फाइनेंशियल पैकेज का अप्रूवल ना हो या उसके लिए आपके पास रिक्विजिट फाइनेंशियल जो है स्कीम्स अवेलेबल ना हो, तो उन घोषणाओं का कोई तात्पर्य नहीं रह जाता।
हम्म।
And I am sure the people of Himachal Pradesh are very well educated. वो इन सब चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से समझते भी हैं, जानते भी हैं। और ये घोषणाएं केवल वहीं क्यों हो रही हैं जहां पर अभी जो है विधानसभा के चुनाव, उपचुनाव जो है वो होने वाले हैं, चाहे वो आपके अर्की की बात है, चाहे वो जुब्बल कोटखाई की बात है, फतेहपुर की बात है या मंडी संसदीय क्षेत्र की बात है। तो निश्चित तौर से ये सब चीज़ें उनकी मजबूरियां हैं, मगर अगर ये कार्य उन्होंने आज से तीन साल पहले किया होता हम उनका समर्थन करते, मगर आज ये केवल एक पॉलिटिकल गिमिक है। It is just to win the confidence of the people, जिसपे ये सरकार पूरी तरीके से एक एब्सोल्यूट फेलियर है।
जी विक्रमादित्य जी, आपने बहुत सी यहाँ पर कमियां, नाकामियां सरकार की गिनाई। क्या आपको लगता है कि कांग्रेस पार्टी जो है वो क्या इसका राजनीतिक कुछ फायदा उठा पाएगी या इसे इन फ्यूचर कहीं ना कहीं बुना पाएगी, इन पर ध्यान केंद्रित कर पाएगी, इन कमियों को, नाकामियों को दूर कर पाएगी?
नहीं, निश्चित तौर से देखिए, मैं हर चीज का राजनीतिकरण करने में विश्वास नहीं करता हूँ। I believe that in these last five years the BJP was given an opportunity in the state, उनको एक मौका मिला था और जेन्युइनली उनको उस पर काम करना चाहिए था।
hmm,
अगर इस पे भाजपा कार्य करती, मुझे दिल से बहुत खुशी होती कि चलो हमारी सरकार अगर कुछ काम नहीं कर पाई तो उसको ये सरकार पूरा कर रही है। और जैसा मैंने कहा कि अगर कोई अच्छा कार्य इन्होंने किया भी है तो मैंने हमेशा उसका सपोर्ट भी किया है। एवरीथिंग, हर चीज़ को मेरा ये मानना है कि हर चीज़ को राजनीतिक पैमाने से देखने की आवश्यकता या राजनीतिक चश्मे से देखने की आवश्यकता नहीं होती है। कुछ चीज़ राष्ट्रीय हित के लिए करवाई जाती है, कुछ चीज़ें प्रदेश हित के लिए की जाती है, जिसमें चाहे हम विपक्ष में हैं, चाहे हम पक्ष में हैं, हम सबका ये दायित्व बनता है कि हम मिलकर उसमें आगे बढ़ें। मगर निश्चित तौर से हम विपक्ष में हैं तो हमारी एक हमारा ये दायित्व भी है कि हम उन कमियों को उजागर भी करें, क्योंकि अगर हम उनको उजागर नहीं करेंगे तो जनता को उसके बारे में कैसे मालूम होगा अदर देन द मीडिया. तो निश्चित तौर से ये हमारा दायित्व भी है और उसको आने वाले समय में हम, क्योंकि अब विधानसभा के चुनाव आने वाले हैं, तो हमको भी मैं समझता हूँ कि उतना ही वादा लोगों के बीच में जाके करना चाहिए जो पूरा किया जा सकता है।
हम्म।
अगर ये एक सोच कहीं ना कहीं कभी-कभी राजनेताओं की रहती है कि बड़े-बड़े वादे आप करें जाकर, बड़े-बड़ी घोषणाएं आप लोगों के बीच में जाके कर लें, मगर बाद में जब वो चीजें पूरी नहीं हो पाती तो कहीं ना कहीं राजनेताओं की क्रेडिबिलिटी, इरिस्पेक्टिव ऑफ आप कौन सी पार्टी में है, चाहे बीजेपी में है, चाहे कांग्रेस में है, चाहे और किसी उसमें है, क्रेडिबिलिटी लोगों की, पॉलिटिक पॉलिटिशियंस की लोगों के बीच में कम होनी शुरू हो जाती है।
हम्म। जी।
तो मेरा ये मानना है कि वही चीजों के बारे में कहना चाहिए, वही चीजों के बारे में वादा करना चाहिए जो पूरी की जा सकती है। और निश्चित तौर से अगर कांग्रेस की सरकार प्रदेश में बनेगी, जो हमको पूरा विश्वास है कि बनेगी, हमें भी इन सब चीजों का जो वित्तीय परिस्थिति प्रदेश के अंदर आज बनी हुई है और जिस तरीके से केंद्र का सौतेला व्यवहार हिमाचल प्रदेश के साथ रहता है, उन सब चीजों को मद्देनजर रखते हुए ही लोगों के बीच जाना चाहिए और एक ज्यादा उनको कुछ घोषणाएं, उनका एक वो ले लेना, उनका समर्थन ले लेना और बाद में वो चीजें पूरे ना हो, मैं उस मत का नहीं हूँ।
जी। जी, विक्रमादित्य जी, आपने कहा कि 2022 में कांग्रेस यहाँ पर सरकार अपनी बनाएगी, लेकिन कांग्रेस की अगर हम बात करें, स्वर्गीय राजा वीरभद्र सिंह जी के जाने के बाद पहले तो एक छत्र राज था, चाहे भले ही जितने मर्जी गुट हो, जितने मर्जी जो ध्रुवीकरण हो, लेकिन जैसे ही बात जो है वो पार्टी लेवल पर आती थी तो सभी एक छत्र में इकट्ठे हो जाते थे। अब अब जब वो नहीं रहे हैं तो कैसे ये जो ध्रुव अलग-अलग है, जो गुट अलग-अलग है, जो बार-बार हमेशा अक्सर सामने आए हैं, जिन्होंने अपनी महत्वाकांक्षाएं समय-समय पर जताई है, उन सभी को कैसे इकट्ठा किया जा सकता है? उन सभी को कैसे, क्या आप यहाँ पर कोशिश करेंगे उन सभी गुटों को इकट्ठे करने की, या आप कर पाएंगे? क्योंकि राजा साहब की एक विरासत रही है और उसे आपको कंटिन्यू यहाँ पर करना होगा। लेकिन
निश्चित तौर से देखिए, जहाँ तक गुटों की बात है या जहाँ तक सीनियर लीडर्स की बात है, मैं इस पे साफ कर देना चाहता हूँ कि देखिए, ना तो मेरा वो राजनीतिक कद है और ना ही मेरी वो सीनियरिटी है कि मैं जो है इन लोगों को चाहे वो ए बी सी जितने भी हमारे सीनियर लीडर्स हैं उनको मैं कोई इसके बारे में बात कहूँ, मगर निश्चित तौर से उनको भी इस बात को समझना चाहिए और I am sure वो इस बात को समझेंगे कि इस वैक्यूम जो आज प्रदेश के अंदर क्रिएट हुआ है उसमें सब लीडर्स को, चाहे वो विधायक रहे हैं या पूर्व में मंत्री रहे हैं, सबको एक साथ मिलकर आगे बढ़ने की आवश्यकता है और पार्टी को स्ट्रेंथन करने की आवश्यकता है।
हम्म। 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 हम्म।
और मुझे विश्वास है कि वो अपने इंडिविजुअल इंटरेस्ट्स को पीछे रखते हुए पार्टी हित को आगे रखेंगे और प्रदेश में कांग्रेस पार्टी की सरकार को बनाने में एक महत्वपूर्ण योगदान अपने अपने क्षेत्रों से, अपने अपने विधानसभा हलकों से देंगे। और जहां तक मुख्यमंत्री बनने की बात है, मैं समझता हूं कि ये निर्णय जो जब हमारी मेजोरिटी प्रदेश के अंदर बनेगी तो निश्चित तौर से विधायकों के ऊपर ये ये चीज छोड़ दी जाए कि कौन वो किसको अपना नेता आने वाले समय में देखना चाहते हैं।
हम्म।
अभी इस इसके ऊपर चर्चा करना मैं समझता हूँ ना ना उसका कोई तुल्य है, ना उसकी कोई आ, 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 ना उसकी कोई इम्पोर्टेंस है।
जी।
अभी हमारा प्राइम फोकस ये होना चाहिए कि हम अपने संगठन को मजबूत करें, अपनी पार्टी को मजबूत करें और समय रहते हुए हम जहां जहां हम हम अभी कमजोर हैं वहां पर हम कांग्रेस पार्टी को मजबूत करें और अपनी अपने सरकार की बहुमत को प्रदेश में 2022 में ला सकें।
हम्म। मतलब आप ये कह रहे हैं कि किसी फेस पर फोकस ना होकर अपने अपने हलकों में काम किया जाए, उसके बाद जो जीत कर आता है फिर उसके बाद जो है वो सहमति बनाई जाए, क्या किसी फेस को जो है वो आगे ना रखा जाए 2022 में।
नहीं, हमारे पास फेस है, श्रीमती सोनिया गांधी जी हमारी राष्ट्रीय अध्यक्षा है, जो जो एक फेस, एक क्रेडिबल फेस जो है वो देश के अंदर, प्रदेश के अंदर है।
हम्म।
मगर जहाँ तक प्रदेश की बात है, मैं समझता हूँ कि अभी तक ऐसा कोई व्यक्ति प्रदेश में नहीं है जो कांग्रेस पार्टी में जो जो कटिंग अक्रॉस रीजन्स या कटिंग अक्रॉस डिस्ट्रिक्ट्स जो है, जिसका एक क्रेडिबिलिटी प्रदेश के अंदर जो है वो बन पाई है।
एकमत हो पाए। हम्म।
इसमें मेरे मेरे को लगता है कि जो सीनियर लीडर्स प्रदेश के अंदर है वो भी इस बात से सहमत होंगे।
हम्म।
अल्टीमेटली देखिए, बात तो बड़ी साफ है कि बनना उनमें से ही किसी ने है।
जी।
जब एक बारी सरकार बनेगी तभी आ, किसी की महत्व महत्वाकांक्षा, चाहे वो मुख्यमंत्री की है चाहे वो मंत्री की है, वो तभी पूरी हो सकती है जब हमारी बहुमत बनेगी।
हम्म।
अगर हमारी बहुमत ही नहीं बनेगी या हम आपस में ही इस तरीके का एक समीकरण रहेगा तो निश्चित तौर से उसका खामियाजा सब लोगों को है।
बिल्कुल।
तो I am sure ये एक बड़ी सिंपल बात है जो सब लोग इस बात को समझेंगे भी और आने वाले समय में आगे बढ़ेंगे और पार्टी को मजबूत करेंगे और हमारी सरकार प्रदेश के अंदर बनेगी।
एब्सोल्युटली। अच्छा, इसके बाद मैं आपसे एक दो प्रश्न और जरूर यहाँ पर पूछना चाहूंगा। आप अपना राजनीतिक विजन किस तरह से लेकर यहाँ पर चलते हैं या अब आगे लेकर जाएंगे, व्यक्तिगत तौर पर अगर बात की जाए?
देखिए, मेरा विज़न बड़ा साफ़ है और ऐसा नहीं है कि वो अभी से ही साफ़ है। जब से मैं विधायक बना हूँ या जब से मैं एक्टिव पॉलिटिक्स में आया हूँ, I have been trying to evolve myself. मैंने काफ़ी कुछ कुछ कमियाँ भी हमारे अंदर थी जिसको मैंने ठीक करने की कोशिश करी है, मगर मैं एक लॉन्ग टर्म उसमें विज़न के साथ प्रदेश प्रदेश और अपने क्षेत्र के लोगों के बीच में जाना चाहता हूँ।
हम्म
मैंने पहले ही साफ़ कर दिया है कि मेरा अ, कोई व्यक्तिगत जो है वो पॉलिटिकल एम्बिशंस नहीं है, कोई कुर्सी की लालसा नहीं है और कोई ऐसा नहीं है कि मुझे इस पद पे जाना है या उस पद पे जाना है। निश्चित तौर से संगठन के लिए काम करना है, पार्टी के लिए काम करना है और सबसे ज़रूरी प्रदेश के लोगों के लिए काम करना है। मेरा एक मत है कि जिस तरीके से मेरे पिताजी श्री वीरभद्र सिंह जी ने सबसे महत्वपूर्ण चीज़ की हिमाचल को एक धागे में पिरोने का कार्य किया है, मेरा हमेशा ये एंडेवर और एक प्रयास आने वाले समय में रहे कि उस चीज़ को अगर कोई तोड़ने की कोशिश कर रहा है तो उसको हम कभी भी बर्दाश्त नहीं करेंगे।
हम्म
किसी भी कोने के लोग हों, किसी भी इलाके के लोग हों, हमको उनको एक रूप से, एक दृष्टिकोण से देखने की आवश्यकता है और एक लॉन्ग टर्म विजन के साथ, चाहे वो प्रदेश के दूर दराजी क्षेत्र है, चाहे वो प्रदेश के एडवांस्ड एरियाज है, उन पे जो आने वाले समय में चाहे हेल्थ केयर है, चाहे एजुकेशन है, चाहे एम्प्लॉयमेंट है, और प्रदेश को सेल्फ सफिशिएंट बनाने की आवश्यकता है।
हम्म
आज जो हमारा रोना है, चाहे वो हम सत्ता में हो, चाहे हम विपक्ष में हो, हमारा सबसे बड़ा रोना यह है कि हमारे पास पैसा नहीं है, प्रदेश के पास पैसा नहीं है, प्रदेश को इनसे लोन लेना पड़ रहा है, उनसे लोन लेना पड़ रहा है। तो हमको आने वाले समय में सरकार को और प्रदेश को इतना मजबूत बनाने की आवश्यकता है कि हमको एक बेगिंग बोल लेकर, चाहे वो वर्ल्ड बैंक के पास जाना ना जाना पड़े, चाहे वो एशियन डेवलपमेंट बैंक के पास ना जाना पड़े, हिमाचल प्रदेश के बाद बहुत सी ऐसी अपॉर्चुनिटीज है, बहुत से ऐसे रिसोर्सेज है, फॉरेस्ट है, जंगलात है, माइनिंग है और हमारी यहाँ के जो नेचुरल ब्यूटी है उसको हमें इन, इन, इनकैप्सुलेट करने की आवश्यकता है, उसे हमें कैपिटलाइज करने की आवश्यकता है।
हम्म
और जो एक लॉन्ग टर्म में मेरे पिताजी ने बहुत सी ऐसी चर्चाएं हमसे समय रहते हुए करी हैं, उसको मैं चाहूंगा कि जब उस पर मौका मिले, I would like to work on it और उसको लॉन्ग टर्म के लिए प्रदेश में इम्प्लीमेंट करने का प्रयास जो है वो किया जाएगा।
आपने जैसा कि कहा कि संगठन को मजबूत करने की यहाँ पर कोशिश की जाएगी। आज एक, आज या हम ये कह सकते हैं कि बातें यहाँ पर निकलकर सामने आई है। कुछ लोगों ने हाईकमान से भी कहा है कि संगठन में शायद कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत है। अपर लेवल पर अगर हम बात करें हिमाचल प्रदेश में, आपको क्या लगता है कि क्या हिमाचल प्रदेश में संगठन लेवल पर कुछ चेंजेस होना ज़रूरी है या फिर जो अभी तक थे उन्हीं के साथ कंटिन्यू करके अगले इलेक्शंस को जीता जा सकता है?
देखिए, ऐसा है इसमें जो अभी हमारा वर्तमान संगठन है, वो अच्छा कार्य कर रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म।
अब अ, सब अ, उसमें सब अच्छे के लिए कार्य करने का प्रयास करते हैं, मगर कहीं न कहीं शॉर्टकमिंग्स हम में भी रहती है, सब में रहती है। तो निश्चित तौर से उसमें जो फीडबैक हमें समय रहते हुए मिल रहा है, उसको उसको इम्प्लीमेंट करने की आवश्यकता है और अ, इंस्टेड एक व्यक्ति विशेष की अगर हम बात ना करें, उससे ज़्यादा हमें जो है ग्रास रूट लेवल पर संगठन को मजबूत करने की आवश्यकता है।
हम्म।
अगर हमारी ये सोच नहीं होनी चाहिए कि हम एक व्यक्ति को बदलकर दूसरे व्यक्ति को लाएँगे और जादू की एक झड़ी घुमाई जाएगी और रातों-रात पूरा संगठन जो है वो मजबूत हो जाएगा। We must remember that Rome was not built in a day, it was over several centuries जो है ये civilizations, Harappan civilization, Indian Roman civilization, Indian civilization ये बनी है।
hmm.
तो निश्चित तौर से दिन दिन करके, दिन दिन करके, महीने महीने करके ये इस पे कार्य किया जाता है। एंड I am sure कि जिसने भी किया है अच्छा कार्य किया है, बट वहां से उसको और मजबूती के साथ आगे ले जाने की आवश्यकता है और एक डेडिकेटेड काडर जो है वो प्रदेश के अंदर जो कहीं ना कहीं डिमोरलाइज्ड अपने को कभी-कभी फील करते हैं। अब मैं उन चीज़ों में नहीं जाना चाहता हूँ क्योंकि वो केवल प्रदेश स्तर से सीमित नहीं है, जो हमारी राष्ट्रीय स्तर की परिस्थितियां हैं वो भी आज जनता के सामने है।
हम्म।
And I believe in calling a spade a spade. जो चीज़ हमको दिख रही है, जो कमियां, चाहे वो राष्ट्रीय स्तर पे है चाहे वो प्रदेश स्तर पे है, मैंने उसको उनको पूरी मजबूती के साथ कहने में, चाहे उससे मुझे इंडिविजुअल नुकसान भी हुआ, मगर मैंने उसको पीछे उसको कहने में कभी संकोच नहीं किया है।
हम्म। हम्म।
बेशक उन लोगों को किसी को मेरी बात अच्छी ना लगी हो, मगर अगर मैं पार्टी हित में कुछ अच्छी बात, कुछ कड़वी बात भी कर रहा हूँ, तो वो पार्टी हित में कर रहा हूँ, किसी के अगेंस्ट वो बात नहीं कर रहा हूँ। इस चीज़ को समझने की आवश्यकता है। तो निश्चित तौर से जब भी ऐसा कोई मौका मिलेगा, प्रदेश में भी जो भी निर्णय केंद्रीय हाईकमान का होगा उसका हम सम्मान करेंगे, मगर साथ ही साथ जो जमीन स्तर की परिस्थितियां हैं, क्योंकि हम, मैं चुना हुआ विधायक भी हूं और मुझे कई इलाकों में, खास करके शिमला जिला के कई इलाकों में जाने का मौका भी मिलता रहता है, तो वहाँ की जो ज़मीन स्तर की परिस्थितियां हैं उसको मैं जब भी हमें मौका मिलेगा हम हाईकमांड को उससे अवगत करवाएंगे। हमारी बात उन्हें अच्छी लगे या ना लगे उसके बारे में मैं नहीं कह सकता हूं, मगर स्पष्ट बात और सच, सच्ची बात कहने में ही मैंने हमेशा विश्वास रखा है और यही चीज़ मुझे मेरे पिता श्री वीरभद्र सिंह जी ने भी सिखाई है कि सही का समर्थन करें और गलत का विरोध करें।
विक्रमादित्य जी, एक अंतिम प्रश्न आपसे पूछना चाहेंगे। अब जैसे कि वीरभद्र सिंह जी नहीं रहे, अब आपकी राह यहाँ से कितनी मुश्किलों भरी होने वाली है या कैसी रहने वाली है, और जो लोगों को, लोगों का प्यार आपको मिला है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? अथाह प्यार लोगों ने जो है वो आपको दिया है।
नहीं, मुश्किल भरी क्यों होगी, ये किस कॉन्टेक्स्ट पे आप कह रहे हैं, मुझे तो नहीं है। मुझे तो जितना प्यार जितना प्यार मुझे कल मिल रहा था उतना प्यार मुझे आज भी मिल रहा है।
नहीं नहीं, बहुत सारे बहुत सारे लोग कह रहे हैं, आपने कमेंट में देखा होगा, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि अगले अगले सीएम होंगे।
और मुश्किल भरी मुश्किल भरी तो मुश्किल भरी तो उनके लिए होती है जिनकी बड़ी बड़ी कोई महत्वाकांक्षाएं होती है, जिनकी कोई बहुत एक्सपेक्टेशंस होती है।
जी।
मेरी तो मैंने तो साफ कर चुका हूँ कि मेरी तो कोई एक्सपेक्टेशंस ही नहीं है। मैंने तो ज़मीन स्तर से जो है वो कार्य शुरू किया है, एक बहुत छोटे स्तर से कार्य शुरू किया है और समय लगेगा, हम आस्ते आस्ते आगे बढ़ेंगे। मैं तो इस बात को कह चुका हूँ कि जो वीरभद्र सिंह जी का परिवार हिमाचल प्रदेश के अंदर है, उनको उन पे अपना विश्वास जगाना, उनके साथ खड़ा रहना, चाहे हम विधायक हूँ नहीं हूँ, राजनीति में हूँ नहीं हूँ, मैं उनके साथ हमेशा मजबूती के साथ खड़ा हूँ।
हम्म हम्म।
उनकी आवाज़ को मैं पूरी मजबूती के साथ आने वाले समय में उनके परिवार के, जो वीरभद्र सिंह का परिवार केवल उनका इमीडिएट फैमिली नहीं है, सैकड़ों ऐसे लोग प्रदेश के अंदर है जिनको उन्होंने अपने परिवार का एक सदस्य माना। उनकी आवाज़ को उठाने का मैं हमेशा प्रयास करता रहूंगा, उनके बेटे के रूप में, उनके भाई के रूप में। उसमें अच्छे दिन भी आएंगे, बुरे दिन भी आएंगे, irrespective of what the fallout is, मैं हमेशा खड़ा रहूंगा। और मुझे विश्वास है कि जब इतना प्यार लोगों ने उनको दिया है वो मुझे भी मिलेगा और हम मिलकर आने वाले समय में हर चैलेंजेस को, हर परिस्थिति को, एज you said कि जो मुश्किलात है उसको निपटने के लिए हमारा परिवार बहुत है, हम मिलकर उन, उन मुश्किलों को से निपटेंगे और प्रदेश को, क्षेत्र को नई ऊंचाइयों पे ले जाने में पूरा विश्वास है, हम हैं जो हम इसको उसको पूरा करेंगे।
क्या बात है, बहुत बहुत शुक्रिया विक्रमादित्य जी, आपने दिल खोलकर सभी बातें हमारे साथ यहाँ पर साझा की और बेहद दुख होता है और जब भी दादा साहब के बारे में विचार आता है।
अंत में मैं एक चीज और आपके, आपके चैनल के माध्यम से सभी को कहना चाहूंगा कि कांग्रेस पार्टी का तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता ही हूँ, मगर उसके साथ साथ जिस तरीके का प्यार इन पिछले कुछ दिनों में मुझे और संगठन के लोगों से भी देखने को मिला, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी के कई नेता है, कार्यकर्ता है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस के बहुत से नेताओं के हमें फोन आए, बहुत से उनके जो, जो उनके, उनके जो सो कॉल्ड ये आपके प्रचारक हैं उनके हमें बहुत फोन आए और कुछ विश्व हिंदू परिषद के लोगों के मुझे फोन आए, उनका भी मैं आपके चैनल के माध्यम से बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं।
जी जी। हम्म हम्म।
ये इस चीज़ को दर्शाता है कि वीरभद्र सिंह जी ने हमेशा दलगत राजनीति से ऊपर उठकर और खास रूप से हिंदू समाज के लिए हिमाचल प्रदेश में बहुत से महत्वपूर्ण कदम उठाए, जिसमें 2003 में जब वो मुख्यमंत्री रहे, उन्होंने जो यहाँ पे रिलीजियस कन्वर्जन बिल प्रदेश के अंदर लेकर आए, बहुत बड़ा मिसाल वो हमारे हिंदू समाज में प्रदेश के लिए है। तो निश्चित तौर से मैं आपको आपके चैनल के माध्यम से ये विश्वास दिलाना चाहता हूं कि मैं प्रदेश में देव समाज के लिए, प्रदेश में मंदिरों के उत्थान के लिए और प्रदेश की जो हमारी रिच कल्चरल ट्रेडिशंस है, सभ्यता है, संस्कृति है, देव समाज है, उसको प्रिजर्व करने के लिए, उस पर मजबूती के साथ उसको बचाने के लिए हमेशा अपना योगदान जो है पार्टी स्तर से उठकर देता रहूँगा, इसका मैं विश्वास दिलवाता हूँ।
हम्म हम्म। हम्म, हम्म। विक्रमादित्य जी, एक अंत में यह प्रश्न जरूर पूछना चाहूँगा, जैसे मैं कह भी रहा था कि बहुत सारे लोगों के ये कमेंट्स आ रहे हैं कि next CM of Himachal Pradesh, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? जो लोग ये प्यार आप पर बरसा रहे हैं।
नहीं देखिए, मैं साफ कर रहा हूँ, ना मेरा अभी वो राजनीतिक कद है, ना मेरी कोई महत्वाकांक्षा है।
जी।
मैं इस परिवार ने, इस घर ने बहुत से मंत्रियों को बनाया है, बहुत से विधायकों को बनाया है और मुख्यमंत्री खुद इस घर से बहुत सालों तक रहे हैं। तो निश्चित तौर से हम, मैं अगर सही ठेठ भाषा में कहूँ तो रजा हुआ हूँ, मेरी ऐसी कोई बड़ी महत्वाकांक्षा नहीं है।
हम्म, हम्म।
मैं कार्य करूँगा, करता रहूँगा, ज़मीन स्तर पे करता रहूँगा।
हम्म, हम्म।
बाकी जो डेस्टिनी है, जिसको मिलना है उसको मिलेगा, जिसको नहीं मिलना है उसको नहीं मिलेगा। मैं इस फिलॉसफी पे चलने वाला इंसान हूँ और इसी फिलॉसफी पे चलता रहूँगा।
एक कमेंट मुझे यहाँ पर बड़ा ट्रिगर कर गया, एक कह रहे हैं कि आपसे मिलना चाहते हैं, कैसे मिल सकते हैं? क्योंकि वीरभद्र सिंह जी की जब बात की जाती थी तो वो खुले दिल से सबके साथ मिलते थे। आपका क्या सिनेरियो रहने वाला है?
नहीं, आप मिल सकते हैं हमसे जहाँ से भी है। आप हमारा शिमला में आप जब आएंगे तो हमारा निवास है हॉली लॉज, आप वहाँ पर आकर दिन रह, दिन है रात है, हमारे घर के दरवाजे हमेशा आपके लिए खुले हैं। और हमने निर्णय भी लिया है, हम जल्द जो है मैं प्रदेश भर का भी और अपने क्षेत्र का जो हमारा शिमला जिला के अलग-अलग विधानसभा क्षेत्र है वहाँ पे जाकर, क्योंकि बहुत से लोग वहाँ पर हमारे घर में आए थे अपनी संवेदनाएं देने, तो उनका धन्यवाद करने के लिए मैं दौरा करूँगा। और जब भी आप शिमला आए, आप हमसे हमारे निवास स्थान हॉली लॉज में मिल सकते हैं।
हम्म।
और जिस तरीके से वीरभद्र सिंह जी आप लोगों के साथ खड़ा रहे, हो सकता है कि उस स्तर पे मैं आपका समर्थन ना कर पाऊँ क्योंकि वो एक बहुत टावरिंग पर्सनैलिटी थी, मगर आपके बेटे के रूप में, एक छोटे से भाई के रूप में मैं हमेशा आप, आपके साथ खड़ा हूँ। आपकी आवाज़ को मजबूती के साथ उठाने का पूरा प्रयास करता रहूंगा, चाहे आप प्रदेश के किसी भी कोने से संबंध क्यों ना रखते हो। धन्यवाद।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया विक्रमादित्य जी, शिमला ग्रामीण विधायक आज हमारे साथ जुड़े, बहुत बहुत शुक्रिया समय देने के लिए।
Thank you.
जी, Live Times TV पर आज बड़ी बात प्रोग्राम में हमारे साथ शिमला ग्रामीण विधायक विक्रमादित्य सिंह जुड़े, जिनसे हमने हर एक पहलू पर बात करनी चाहिए, चाहे वो उपचुनाव को लेकर बातचीत हो, चाहे वो उनके पर्सनल जीवन को लेकर बातचीत हो, सभी मुद्दों को यहाँ पर छूने की कोशिश की। उम्मीद है कि आपको ये लाइव स्ट्रीम अच्छी लगी हो। आप इस लाइव स्ट्रीम को शेयर भी जरूर करिएगा, लोगों के साथ साझा भी जरूर करिएगा। साथ ही में ये भी जरूर कहना चाहेंगे कि प्रदेश भर से विभिन्न कोनों से हमें रिपोर्टर्स की, स्ट्रिंगर्स की जरूरत है। अगर कोई हमारे साथ जुड़ना चाहता है तो वो जुड़ सकता है। प्रदेश की सबसे बड़ी लाइव टीम है हमारी, लेकिन अगर फिर भी कोई जुड़ना चाहे तो डेफिनेटली they can, आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ और आप जो है वो हमसे संपर्क कर सकते हैं। अभी लेना चाहेंगे आपसे इजाजत, देखते रहिए live times TV for true honest reporting. मैं हूं मनोज ठाकुर और इस लाइव स्ट्रीम पर हमारा साथ दिया विशाल जी ने। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।